आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, study iq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। raja chari के बारे में बात करेंगे। बहुत अच्छी बात है, इंडियन अमेरिकन है ये। स्पेस एक्स का क्रू थ्री मिशन कमांड करेंगे मैथ्यू मॉरियर और टॉम मार्शबर्न के साथ। चार लोगों का मिशन होगा। बहुत सारी चीजों की हम इस लेक्चर में बात करेंगे। ये क्रू थ्री मिशन है क्या, डेमो मिशन क्या है, स्पेस एक्स एलॉन मस्क कर क्या रहे हैं। वैसे एलॉन मस्क की बायोग्राफी मैंने रिव्यू किया, आप देखिएगा, सब हम देखेंगे। और raja chari कौन है, सबसे इंपॉर्टेंट तो ये रहेगा। UPSC के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं और अब हमने Test Series लॉन्च कर दी है। आठ से दस बजे तक इंस्टा पे मैं सारी क्वेरीज आंसर करता हूं। तो raja chari तीन एस्ट्रोनॉट्स में से एक है जिन्होंने, जिनको नासा ने सिलेक्ट किया है। नासा और यूरोपियन स्पेस एजेंसी का ये कंबाइंड मिशन होने वाला है। कहां जाएंगे ये? International space station, space X का क्रू थ्री मिशन है ये। Tom Marshburn will serve as pilot, Matthew Morier will serve as mission specialist. और इसको कमांड कौन करेगा? raja chari. कौन है raja chari? देखिए raja chari की बात करें, चौबीस जून उन्नीस सौ सतहत्तर में इनका जन्म हुआ। विस्कॉन्सिन से ये बिलोंग करते हैं। श्रीनिवास वी चारी और पेगी एगबर्ट के बेटे हैं ये। इनके पिताजी Indian Srinivas V Chari. Cedar Falls में ये पले बढ़े। कोलंबस हाई स्कूल इन्होंने अटेंड किया। भारत नहीं आए हैं ये। इनकी पूरी पढ़ाई, पूरा बचपन, सब कुछ अमेरिका में ही बीता है। तो अगर आपको यह लग रहा है कि ये भारत आए हैं तो आपकी गलतफहमी है। उन्नीस सौ निन्यानवे में यूएस एयरफोर्स एकेडमी से ये ग्रेजुएट हुए। बैचलर डिग्री मिली, मास्टर्स डिग्री मिली इनको एरोनॉटिक्स और astronautics from Massachusetts Institute of Technology, MIT, दुनिया का सबसे बेहतरीन इंजीनियरिंग कॉलेज। सपना होता है लोगों का यहां पे पढ़ना। अब इन्होंने काफी ट्रेनिंग भी की है। मास्टर्स डिग्री के बाद अंडर ग्रेजुएट पायलट ट्रेनिंग, वहां पे पायलट ट्रेनिंग करने गए, ये पायलट बन गए। और उसके बाद ऑपरेशन इराकी फ्रीडम में भी इनको डिप्लॉय किया गया। तो काफी ज्यादा एक्सपीरियंस है, बहुत सारे मिशंस इन्होंने लीड किए हैं। नासा में कहां से आई है? नासा का एस्ट्रोनॉट ग्रुप है जिसको ग्रुप बाईस बोला जाता है। दो हज़ार सत्रह में नासा ने इनको सिलेक्ट किया। दिसंबर दो हज़ार बीस में ही was selected as the part of Artemis team. Artemis mission पता है ना क्या है? कमेंट बॉक्स में बताओ फटाक से, कई बार मैंने भी बताया है। आर्टेमिस मिशन जो कि एक लूनर मिशन होने वाला है।
ये हेल्प करने वाले हैं कि जो अगले लूनर मिशन, भाई नासा बहुत टाइम बाद दोबारा चांद पे जा रहा है, 2024 तक ये औरत को भी भेजेंगे और आदमी को भी भेजेंगे। और फिर ही became the first astronaut from group 22 जो स्पेस एक्स के क्रू 3 मिशन के लिए सिलेक्ट हुए हैं। तो ये है raja chari आपके सामने। अब हम दोस्तों इस मिशन की बात कर लेते हैं कि ये स्पेस एक्स क्रू ड्रैगन है क्या। देखिए स्पेस एक्स क्रू 3 मिशन, पहले आप क्रू ड्रैगन की बात कर लीजिए। अगर हम क्रू ड्रैगन की बात करें तो ये एक स्पेसक्राफ्ट है, ठीक है। ये एक स्पेसक्राफ्ट है जिसको स्पेस एक्स ने बनाया है। क्यों बनाया है? ताकि इंटरनेशनल Space Station पे, आपको पता है ना इंटरनेशनल Space Station, भैया बहुत बार मैं ये सब कवर कर चुका हूं। इंटरनेशनल Space Station जैसे शहरों में रेलवे स्टेशन होते हैं, एयरपोर्ट्स होते हैं, वैसे स्पेस पे स्पेस स्टेशन बनाए गए हैं ताकि वहां पे आप एक्सपेरिमेंट कर सके। लार्जेस्ट मैन मेड स्ट्रक्चर है लो अर्थ ऑर्बिट पे, लो अर्थ ऑर्बिट पे है, वहां पे इंटरनेशनल Space Station है। अर्थ को सर्कल करता रहता है, लगातार सर्कल करता रहता है, बानवे मिनट इसका टाइम है। किसने बनाया है? नासा, रॉस कॉस्मोस, जैक्सा, ईएसए और सीएसए, इन्होंने इंटरनेशनल Space Station बनाया है। तो भैया ये जो एयरक्राफ्ट है जिसको क्रू ड्रैगन बोला जा रहा है, ये एस्ट्रोनॉट्स को इंटरनेशनल Space Station ले जाएगा। और स्पेस एक्स आपको पता ही है, ये एक प्राइवेट कंपनी है। एलॉन मस्क की बायोग्राफी देखिएगा, ये एक प्राइवेट कंपनी है जो लोगों को ऑर्बिट में ले जाएगा। क्या बात है। तो क्रू ड्रैगन जो है, it is a part of Dragon 2। ये एक रीयूजेबल स्पेसक्राफ्ट है जिसको स्पेस एक्स ने बनाया है। कहने का मतलब है ये एक स्पेसक्राफ्ट है। दोस्तों इससे पहले भी अमेरिका जो है ये ह्यूमंस को ऑर्बिट में कैसे ले जाता है, स्पेस में कैसे ले जाता है, एयरक्राफ्ट से ही ले जाएगा। मरकरी, जेमिनी, अपोलो, अपोलो पे तो मैंने पूरा एक घंटे का सेशन किया है। बहुत सारे स्पेस प्रोग्राम्स जो हैं वो कैसे होते हैं, इन्हीं स्पेसक्राफ्ट के थ्रू होते हैं ना। इससे पहले स्पेस एक्स ने कमाल का काम किया था, फाल्कन 9 जो है वो ऑर्बिट में छोड़ा था, और अब ये क्रू ड्रैगन को, क्रू ड्रैगन जो कि एक एयरक्राफ्ट है, उसमें बैठा के ये एस्ट्रोनॉट्स को ऊपर लेके जाएगा। अब आप बोलेंगे सर ये आप क्रू ड्रैगन क्यों बता रहे हो, आप हमको क्रू 3 बताओ। दोस्तों क्रू ड्रैगन का ही ये पार्ट है। ये बेसिकली क्रू 3 का मतलब ये है कि it is third operational flight of Crew Dragon spacecraft. समझे आप, जो स्पेसक्राफ्ट ऊपर जाएगा ना उसकी ये थर्ड ऑपरेशनल फ्लाइट होगी। इससे पहले तो हो चुकी है।
तो ये कब होगा, कब लॉन्च होगा इसको? अक्टूबर 2021 में लॉन्च किया जाएगा। 29 सितंबर 2020 को बेंजी रीड ने, जो कि सीनियर डायरेक्टर हैं इस स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम्स के, उन्होंने ये बताया कि जो फाइनल लॉन्च डेट है क्रू 3 की, दैट विल बी डिटरमाइंड जब हम रेजिलियंस कैप्सूल को रिफर्बिश कर लेंगे। क्रू 3 मिशन क्या करेगा? It will transport 4 members. कहां पे? वही आईएसएस, जो मैं आपको पूरी नाम कथा बता रहा हूं। ये सिर्फ एस्ट्रोनॉट्स को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन ले जाएगा। अब दोस्तों 3 एस्ट्रोनॉट तो चुन लिए गए हैं, ठीक है। 3 एस्ट्रोनॉट के नाम क्या है अभी बताया। एक है raja chari जो कि इस मिशन को कमांड करेंगे, दूसरे हैं टॉम मार्शबर्न और तीसरे हैं मैथियस मॉरियर। चौथा मेंबर जो है वो बहुत जल्द सिलेक्ट होगा, बहुत जल्द अनाउंस किया जाएगा। अच्छा, कितने दिनों तक? 6 महीने तक। मिशन की ड्यूरेशन जो है वो 6 महीने की है, 180 दिनों की है ये। अब आप बोलेंगे सर ये क्या क्यों कर रहे हैं, ये सब क्या मिलता है? अरे यार देखो, वहां पे एक्सपेरिमेंट होते हैं। हम जितना ज्यादा यूनिवर्स को एक्सप्लोर करेंगे उतना ज्यादा अच्छा है, ठीक है। ये मिशन करेगा क्या? ये मिशन बेसिकली एक कमर्शियल क्रू प्रोग्राम है। कमर्शियल क्रू प्रोग्राम की बात करें तो ये ह्यूमन स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम है। मतलब नासा क्या करता है, धरती से इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन लेके जाता है और फिर वापस लेके आता है। ये लगातार कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि हो सकता है आने वाले समय में, हो क्या सकता है ये स्पेस पे भेजे, डीप स्पेस पे भेजे, तो वहां पे देखना पड़ेगा ना, पहले से ही आपको एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा, सब कुछ डेटा आपके पास होने चाहिए कि अगर हम इन लोगों को स्पेस पे भेज रहे हैं तो कोई दिक्कत तो नहीं है, कितनी ज्यादा एफिशिएंसी है, एवरीथिंग, हर चीज इस प्रोग्राम में नोट की जा रही है ताकि हम आने वाले समय में और ज्यादा स्पेस मिशन जो है वो कर सके। और ये जो होता है ये सब कुछ that depends on the aircraft. Usually इसमें 4 मेंबर्स ही होते हैं। ये जो कमर्शियल क्रू प्रोग्राम है ना, इसमें 4 मेंबर्स ही लिए जाते हैं। 2011 से ये डेवलपमेंट में है और इसकी जो फाइनल फ्लाइट थी क्रू ड्रैगन की, that was launched in May 2020। अब सब कुछ तैयारी हो गई है, तो अब आप बोलेंगे सर क्रू 3 तो अक्टूबर में लॉन्च होगा, क्रू 1 कब? क्रू 1 ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है। क्रू 1 दोस्तों पिछले महीने 15 नवंबर 2020 फाल्कन 9 जो लॉन्च व्हीकल था वो फाल्कन 9 था, और स्पेस एक्स क्रू 1 15 नवंबर 2020 को, इसमें माइकल हॉपकिंस थे, विक्टर ग्लोवर थे, फिर आपके शैनन वॉकर थे, साउजी नोगुची थी, वो ऑलरेडी जा चुके हैं। क्रू 2 मिशन मार्च 2021 में कौन कौन है? शेम किम्ब्रो, मेगन मैकार्थर, आशिको होशिडो और थॉमस पेस्कॉट। क्रू 3 जो फाइनल होगा, raja chari, Thomas Marshburn, Matthias Maurer और चौथे मेंबर्स अभी अनाउंस होंगे। ये सितंबर 2000 मतलब अक्टूबर 2021 तक लॉन्च किया जाएगा। और इसके बाद बोइंग स्टार लाइनर्स वो 2022 में आएगा, जिसमें सुनीता, अपनी सुनीता विलियम्स फिर से स्पेस पे जाएंगी। जॉस कैसेडा, जेनेट एप्स और चौथे मेंबर को बहुत जल्द अनाउंस किया जाएगा। दो हैं यहां पे क्रू, एक तो आपका ड्रैगन है और एक आपका स्टार लाइनर है। इन दोनों स्पेसक्राफ्ट से एस्ट्रोनॉट को आईएसएस पे भेजा जाता है। अब इन्होंने अपने एफबी पेज पे पोस्ट किया है कि मैं बहुत ही ज्यादा गर्व महसूस कर रहा हूं कि मैं थॉमस हेनरी और मैथियस मॉरियर के साथ, मतलब थॉमस हेनरी मार्चमन और मैथियस मॉरियर के साथ काम करूंगा। वैसे आपको बता दूं एक चीज, अच्छा ठीक है, मैं आपको इतनी क्वालिफिकेशंस बता रहा था, अभी यूएस एयरफोर्स में ही इज अ कॉलोनल और बहुत जबरदस्त एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस है इनका। फ्लाइट टाइम आपको पता है ढाई हजार घंटे का इनका फ्लाइट टाइम है इनके करियर का, इतना ज्यादा एक्सपीरियंस है ये, इसीलिए इनको सिलेक्ट किया गया। और अच्छा, और इनके पिताजी के बारे में मैंने आपको नहीं बताया, श्रीनिवास चारी, ये हैदराबाद से यहां पे आ गए थे इंजीनियरिंग की और बहुत ही कम एज में यहां से यहां पे आ गए थे और यहां पे अमेरिका में ये इंजीनियर थे। और नासा स्पेसएक्स इन टोटल छह क्रू मिशन को कंडक्ट करने वाले हैं, कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है नासा ने। ये लेक्चर था दोस्तों, आई होप आप समझे होंगे। मेरा टेलीग्राम चैनल अभी 12,100 सब्सक्राइबर है, यही वाला ज्वाइन करिएगा। This is Siddhant Agnihotri signing off.